Electric rickshaw. आप लोगों के कहने पर हम फिर से एक electric rickshaw, पावरफुल रिक्शा आपके सामने लेके आए हैं। अगर आप चाहते हैं e-rickshaw प्राप्त करना तो कैसे प्राप्त करना है? जी हाँ, ये आपको इंडिया में ही रिक्शा मिल जाएगा। कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा और कैसे प्राप्त करना है हमारे द्वारा, आपको ये सारी जानकारी हम देने वाले हैं अपनी इस छोटी सी प्यारी सी वीडियो के अंदर। जैसे कि आप ये गाड़ी देख रहे हैं, ये जो electric rickshaw देख रहे हैं, कार्गो रिक्शा देख रहे हैं, ये वाकई में काफ़ी अच्छा इलेक्ट्रिक कार्गो रिक्शा है, बिजली से चलने वाला रिक्शा है और ये डिजिटल मीटर के साथ में आ रहा है और बहुत सारे डिजिटल फीचर्स भी इस गाड़ी के अंदर दिए गए हैं। आप चाहते हैं या फिर आप करते हैं बिजनेस जो कि लोडिंग से रिलेटेड है तो ये वीडियो, ये गाड़ी आपके हो सकती है। इस गाड़ी की पूरी इन्फॉर्मेशन हम आपको देने वाले हैं अपनी एक छोटी सी वीडियो के अंदर। और आप चाहते हैं गाड़ी लेना तो आप बने रहिए इस वीडियो में और इस गाड़ी की सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। और आप चाहते हैं रिक्शा लेना तो आप बने रहिए इस वीडियो में, हम आपको बताएंगे कैसे रिक्शा प्राप्त करना है। और आपसे एक निवेदन है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो फटाफट से वही वीडियो को लाइक कर दें ताकि हमें सपोर्ट मिले, हमें लगे कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है। और नीचे एक बैक बेल आइकन शो करेगा, आप उस बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी वीडियो का आपको हर एक नोटिफिकेशन मिलता रहे, जिससे कि जब जब हम वीडियो डालेंगे तब तक आपको हमारी वीडियो का इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो स्टार्ट करते हैं गाड़ी की डायमेंशन से। इस गाड़ी का डायमेंशन क्या होने वाला है, इस कार्गो डायमेंशन इसका होने वाला है, इसका जो लेंथ होने वाली है उनतीस सौ पैंतालीस एम एम इसकी लेंथ होने वाली है। अगर बात करें गाड़ी के विड्थ की तो ग्यारह सौ तीस इसकी विड्थ होने वाली है। अगर बात करें हाइट की तो इस गाड़ी जो हाइट होने वाली है तेरह सौ पच्चीस इस गाड़ी की हाइट होने वाली है। अब बात करें गाड़ी के बैटरी का तो इस गाड़ी की जो बैटरी होने वाली है साठ वोल्ट पैंतालीस ए एच की बैटरी होने वाली है इस गाड़ी के अंदर। अब बात करें इस छोटी सी प्यारी सी गाड़ी में लोड कैपेसिटी कितनी है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी जो गाड़ी चलती है वो लोड कैपेसिटी पर चलती है, तो सबसे बड़ी बात यह है तो इस गाड़ी की लोड कैपेसिटी जो होने वाली है वो 900 केजी का लोड कैपेसिटी है। अब बात करें गाड़ी के पावर का, तो इस गाड़ी में जो पावर होने वाला है वो आपको हज़ार डब्लू का पावर है इस गाड़ी के अंदर। अब ये जो है इलेक्ट्रिक गाड़ी है तो ये कितना समय लगेगा एक बार चार्ज करने में? तो जी हाँ, ये गाड़ी एक बार चार्ज करने में जो समय ले रही है वो सात से नौ हार का घंटे का समय ले रही है चार्ज करने में। एक बार चार्ज करेंगे तो सात से नौ घंटे लगेंगे चार्ज करने में। अब बात करें गाड़ी के कर्व वेट की, तो इस गाड़ी का जो कर्व वेट होने वाला है वो दो सौ दस केजी का कर्व वेट होने वाला है इस गाड़ी के अंदर।
अब बात करें गाड़ी के अंदर वोल्टेज का, तो इस गाड़ी में जो वोल्टेज होने वाले हैं वो 60 वोल्ट होने वाले हैं इस गाड़ी के अंदर। अब बात करें गाड़ी की माइलेज का कि इस गाड़ी में कितना माइलेज दे रही है गाड़ी, तो 60 से 70 किलोमीटर का माइलेज दे रही है एक बार चार्ज करने पर। अब सबसे बड़ी बात, इस गाड़ी की टॉप स्पीड कितनी है, तो जी हाँ, इस गाड़ी की जो टॉप स्पीड होने वाली है वो 30 की टॉप स्पीड होने वाली है इस गाड़ी की। अब बात करें इसकी सीटिंग कैपेसिटी की, वैसे तो सीटिंग कैपेसिटी इसकी एक सिंगल ड्राइवर की ही है, पर आप इसमें एडजस्ट कर सकते हैं दो लोगों को भी साथ में। ये जो गाड़ी है डिजिटल गाड़ी है, पावरफुल गाड़ी है, डिजिटल मीटर है इसके अंदर। और आप गाड़ी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारी वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे इंस्टाग्राम की आईडी मिल जाएगी, आप वहां जाएं, अपने कमेंट को वहां कमेंट करें, जो भी आपके कमेंट हैं, आप गाड़ी लेना चाहते हैं तो आप कमेंट करें। और वहाँ भी जहाँ से भी हैं आप ये भी डालें कि आप कहाँ से हैं, क्या आपके एरिया में गाड़ी मिल रही है नहीं मिल रही है, तो आप कमेंट में अपने एरिया का नाम और अपना नाम डालें ताकि हम आपको बता दें गाड़ी आपके एरिया में उपलब्ध है या नहीं है। तो आपको इंस्टाग्राम पर आना है, कमेंट करना है, हम जल्द ही रिप्लाई करेंगे आपको कि गाड़ी आपको कैसे प्राप्त करनी है। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए सही रहेगी। इसका वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।